जब कोई हमें इग्नोर करता है तो दिमाग में वई केमिकल रिलिज होता है जो चोट लगने पर होता है अगर आप किसी से आँख मिला कर बात नहीं कर पाते तो उसकी आखों के ठीक विस्ट में देखकर बात करें आप चैदा अच्छे से बात कर पाएंगे साइकोलोजी कहती है कि लोग आपको श्रिफ दो कारणों की वज़े से पसंद करते हैं आप कितने सुंदर हो या आप कितने काम्याब हो अपने जीवन में हम जितने खुश रहेंगे उतने ही कम निंद की आवसकता होगी यदि रात में सोते वक्त आपके धिमाग में कोई कोराने का कारण बनते हो तो आप उनकी नजर में चला आकरशक बनते हो जो लोग खेड़की किस सीट पसंद करते हैं जब वे यात्रा करते हैं तो वे अकेले रहना पसंद करते हैं जब आप किसी पिछली कटना को याद करने की कोशिश करते हैं तो वास्तम में आप याद कर गया तो फिर वही नहीं रहता एक सची कहानी सुनाते समय एक व्यक्ति आम तोर पर बहुत सारे हाथ के इसारे करता है जब वे चूट बोलते हैं तो एक व्यक्ति के हाथ बिलकुल स्तिर रहेंगे चरोरी नहीं है कि अलाराम कडिया आपको जगाए वे आपको चोकाती है इससे कबराड पैदा होती है चो आपकी निंद की स्तिती को बादित करती है जो स्वस्थ नहीं है हमारे दिमाग में खत्रे का पता लगाने और उसे बापने के समता होती है अगर आपकी आख आपको बताती है कि कुछ गलत है तो उस पावना को कभी भी नजरिंदास ना करें 74 लो ना करें और हर समय भावोक रहना बंद करें अकेला पन या अतित से उबरने के लिए कभी रिष्टे में ना आए कभी भी अपमान का जवाब मूझ से ना दे बलके कुछ ऐसा करें जिसे वो इनसान सरमिंदा हो जाए जिसे आप प्यार करते हैं उनसे कभी भी जोठे वादे या जोठी उमीदे ना करें उन लोगों से कभी भी संप्रक ना करें जिन्नोंने आपको हमेशा कठीन समय दिया है जो लड़किया चरह मुस्कुराती है उनसे लड़के चल्दी आकरशित हो जाते हैं उसके विप्रिद जो लड़के कम मुस्कुराते हैं उनसे लड़किया उतने ही ज़्यादा आकर्शित होती है एक बात बिल्कुल सच है कि नए लोगों के साथ चाहे हम कितने भी खुश हो ले लेकिन जब वो दिल दुखाते हैं तो यार पुरा नहीं आते हैं रिष्टा ऐसा हो जो हमें अपना मान सके हमारे हर दुख को जान सके चल भाए हो अगर इमाबाब के सपने कूट जाए मासूब बने रहना किसी अच्छा नहीं लगता ये तो जिन्दकी है जो थोड़ा-थोड़ा समझदार कियो जा रही है ताई है बदलना हर चीज बदलती है इस चाह में किसी का दिल बदल गया किसी के दिन बदल गया जिसके साथ बात करने से ही खुशी दोगोनी और दुख आदा हो जाए वही तो अपना है बाकी तो बस दुनिया है इंसान जब भी महापत में आखे बंद करके चलता है तो सामने वाला उसकी आखे खोल देता है कभी तका देकर तो कभी दोखा देकर चो रिष्टा हमें रुला दे उससे गहरा कोई और रिष्टा नहीं जो रिष्टा हमको रोते हुए छोड़ दे उससे कमजोर कोई और रिष्टा नहीं जाद रखना अपमान का बदला लड़ाई करके नहीं बलकि सामने वाले व्यक्ती से चाना सफल होकर लिया जाता है कड़ी को देखो मत बलकि वो करो जो कड़ी करती है बस चलते रहो जिसके पास दिखाने को कुछ नहीं होता वो इंसान अपनी उकात दिखा देता है इंसान उस वक्त अकेला नहीं होता जब वो अकेली जगा में बैठा हो वो उस वक्त अकेला और तना हो जाता है जब फीड में उसको अपना कहने वाला ही उसे नदरंदाज कर करने लगता है